Good morning children. Today we are going to discuss exercise of light, sound and force. Exercises. Tick mark the correct option. यहाँ पर one two three four questions दिया हुआ है। जो सही है ऑप्शन उसमें हम लोगों को टिक मार्क करना है। Which of the following is a non luminous object? यहाँ चार ऑप्शन दिया हुआ है और पूछ रहा है कि इसमें कौन जो है नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट है। हम लोग जानते हैं कि नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट माने जिसका अपना प्रकाश नहीं होता। यहाँ एक कैंडल दिया हुआ है, इससे प्रकाश निकलती है। बी दिया दिया हुआ है, इससे भी जलाने पर प्रकाश निकलती है। सी लैंप, इसको भी ऑन करने से प्रकाश देती है। डी चेयर, इसका अपना प्रकाश नहीं होता, इसलिए हम लोग यहाँ पर टिक कर देंगे। चेयर जो है नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट होगा, इसका अपना प्रकाश नहीं होता। Two number, at what times of day is the shadow of a tree long? Tree का शैडो किस समय में ज़्यादा लंबा होता है? तो यहाँ पर ऑप्शन दिया है मॉर्निंग, आफ्टरनून, इवनिंग और नून। तो हम लोग जानते हैं कि मॉर्निंग और इवनिंग में किसी वस्तु का शैडो ज़्यादा लंबा होती है, क्योंकि उस समय में सूरज की सन की स्थिति जो होती है तिरछी होती है, पृथ्वी से काफ़ी दूर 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 पर स्थित होता है। तो इसलिए क्या होता है, मॉर्निंग और इवनिंग में किसी वस्तु का शैडो बहुत लंबा होता है। तो यहाँ पर हम मॉर्निंग और इवनिंग दो दिया है, तो दोनों में किसी में भी हम लोग टिक कर सकते हैं, क्योंकि आफ्टरनून में छोटा होता है, नून में भी छोटा होता है। Three number, you see, what type of sound is produced when the volume of music is very high? जब म्यूजिक का वॉल्यूम बहुत हाई हो जाएगा तो किस तरह की sound उत्पन्न होगी? हम लोग जानते हैं कि जब म्यूजिक का वॉल्यूम ज़्यादा होगा तो जो sound निकलेगी वह अनप्लीजेंट होती है, तो इसलिए हम लोग यहाँ पर अनप्लीजेंट ऑप्शन में टिक मार्क कर देंगे। Four number, which part of our body help us when we talk and make sound? हमारे शरीर का कौन सा भाग है sound उत्पन्न करने में मदद करता है? तो ऑप्शन दिया हुआ है ईयर, हम जानते हैं सुनने के काम में आता है। नो नोएज, इससे हम लोग स्मेल लेते हैं। माउथ से हम लोग खाना खाते हैं। अब टंग बच गया तो ये ही जो है राइट होगा। ये टंग जो है sound प्रोड्यूस करने में हेल्प करता है, तो यहाँ पर टंग को टिक कर देंगे। अब बी, राइट, ट्रू और फॉल्स, हम सेंटेंस को पढ़ेंगे और इस सेंटेंस को देखेंगे कि यह राइट है या फॉल्स है। अगर फॉल्स होगा तो यहाँ फॉल्स लिखेंगे, राइट होगा तो ट्रू लिखेंगे। अब one number, a chair is a luminous object. हम लोग जानते हैं कि चेयर का अपना प्रकाश नहीं होता, तो यह नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट नहीं होगा। यहाँ पर हम लोग false F A L A C लिखेंगे कि चेयर जो है नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट होता है, लुमिनस नहीं होता है, इसीलिए यहाँ पर हम लोग फॉल्स लिखेंगे। B number, music is an unpleasant is an pleasant sound. तो म्यूजिक जो है हम जानते हैं कि सुनने से बहुत हम लोगों को अच्छा लगता है, यह प्लीजेंट sound है, इसीलिए हम लोग यहाँ पर ट्रू लिख देंगे। Three number, we should avoid unnecessary blowing of horns. हम लोगों को बेकार में हॉर्न नहीं बचाना बजाना चाहिए, यह बात सही है, तो यहाँ पर हम लोग ट्रू लिखेंगे। Four number, force cannot change the shape of an object. Four, ये फोर नंबर कह रहा है कि Force जो है किसी ऑब्जेक्ट का शेप को नहीं चेंज कर सकता। यह गलत लग रहा है क्योंकि किसी वस्तु पर जब हम लोग Force लगाएंगे तो क्या होगा, उसका शेप जो है चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख देंगे, फॉल्स लिख देंगे। Five number, force can change the direction of an object. किस Force जो है किसी ऑब्जेक्ट का डायरेक्शन को चेंज कर सकता है, यह बात सही है, तो यहाँ पर हम लोग ट्रू लिखेंगे। अब फिल इन the blanks हम लोग देखेंगे। One, dash is the main source of light on the earth. पृथ्वी पर प्रकाश का मेन सोर्स क्या है, तो हम लोग जानते हैं सन, तो यहाँ पर लिखेंगे S U N, sun. Question number two, object that do not give light are called dash object. जो ऑब्जेक्ट light नहीं देता उसको हम लोग क्या कहते हैं, हम लोगों को पता है उसको नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट कहते हैं। तो यहाँ पर एन ओ एन नन और फिर लुमिनस लिखेंगे, non luminous object. Three number, A shadow is formed on the dash side of light source. तो शैडो कहाँ बनती है light सोर्स के? तो light सोर्स के अपोजिट में बनती है। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे, क्या लिखेंगे? अपोजिट लिखेंगे, O double P O S I T E, opposite side of the light source. Four number, soft sound are sounds यहाँ लिखा हुआ है, तो सॉफ्ट sound डैश sound लिखा हुआ है, तो बीच में क्या भरेंगे? तो हम जानते हैं कि सॉफ्ट sound सुनने में बहुत अच्छा लगता है, तो यहाँ पर हम लोग प्लीजेंट लिखेंगे, P L E A S A N T, pleasant. Five number देखो, sound are irritating. Five dash sound are irritating. तो कौन सा sound जो है इरिटेटिंग हम लोगों को लगता है? तो लाउड sound are irritating. तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे loud, L O U D, loud sounds are irritating. अब हम लोग यहाँ पर आंसर the following question देखेंगे।